गुड मॉर्निंग फ्रेंड वेलकम टू टीचिंग गरू तो आज के जो हमारा टोपिक उसमें हम करेंगे रिव्टेड जोइंट के बारे में देखेंगे कि रिव्टेड जोइंट क्या होते है डाइग्राम के मसे इसको समझने की कोशिश करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का टोपिक तो देखें हमारे पास अलगलग टाइपस के रिविट है जैसे कि अगर हम बात करें सिंगल रिप्टेड लैप जोइंट है डवल रिप्टेड जोइंट है डवल रिप्टेड जिग जैग लैप जोइंट है उसके बाद है सिंगल double rifted double strap but joint है और फिर है double rifted double strap zigzag but joint तो सभी को डàiегоराम की मत से समझेंगी कैसे कैसे यह जो joints होते हैं तो थोड़ा rifted के बारे में पहले देख लेते हैं रिटेट होती क्या होती है और यह क्या काम आते हैं उसके बाद में हम डागराम की मत से बाकियों को देखेंगे तो introduction देखिए riveted की क्या है कि riveted क्या होते है permanent fastening होते है is riveting is one of the commonly used method in producing resident permanent joint देखिए अगर हम किसी चीज़ को अगर हमने permanent joint लगाना है उसको join करना है किसी भी दो चीज़ को metal to metal surface को अगर हमने join करना है तो हम riveted का इस्तमाल करते हो यह permanent fastening होते है यानि कि एक बार अगर हमने इसको लगा दिया तो हम इसको दोबारा खोल के दोबारा हम इसको use नहीं कर सकते हैं हम इसको तोड़के कुछ नमाए जो वो लगाना पड़ेगा अब हम इसको कहां पे इस्तमाल कर सकते हैं अगर हम boiler बना रहे हैं manufacturer boiler boiler बना रहे तो हम इसका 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 पर लगाई जाते हैं ये देखिए ये रिविट ये आपने ये देखी होगी ऐसी इसकी डाइगराम होती है जो ऊपर वाला होता है इसको हम HEAD बोलते है और नीचे वाला जो होता इसको SHANK बोलते है और रिवेक राउंड रोड होती है, एक circular की टाइप रोड होगी round इसके घंड के इसके और पर यह वाला Willis ो रिवेक्टीर होगा पर इसके दो पाट होगे, आध होगा और एक शेंक होगा ये डिपेंड करते हैं कि आप इसको किस मटेरियल में यूज़ कर रहे हैं, उसके हिसाब से जो इसके हेड है, वह चेंज कर दिये जाता है उनका साइज और शेप भी चेंज हो जाती है यह देखे इन सबी की डाइगराम है, जो मैंने अभी बताए, स्नैप हेड है, यह देखे यहां पर यह ऐसे है, ठीक है, उसके बाद है हाई बटन हेड है, इसकी जो यहां पर देखिए, जो राउंड है वो थोड़ी सी, यहां पर जो ओवल शेप की वो बन गई है, ऐसके बाद pen head था, पैन की type का यहां पे आप देख सकते हैं यह देखिए, उसके बाद यह cone head है, cone shape में आ गया है, यहां पे, उसके बाद round top counter chunk head है, यह देखें, counter chunk राउंटर शंक है, यह round top हो गयां से, इसके बाद flash है, बिलकुल flat head है, ठीक है, यह भी बिलकुल flat head है, और उस इसरे के face to face रखा जाता है, जिसके उपर वो overlap हो जाती है, तो उसके अंदर जो हम एक portion होता है, जिसके बीच में हम जो rivets है, वो बीच में fit कर देंगे, तो देखिए कैसे होता है, यहां पर यह फर्स्ट प्लेट है, यहां पर यह सेकंड प्लेट है, अगर हम इन दोनों को प् तरफ से और हैमर की मद से हम इसको जोइन है, वो कर देंगे, यह है हमारा rivet joint है, देखिए ऐसे होगा, इनिशल में जो प्लेट है, वो ऐसे होगी, इसके बाद यह जो rivet है, इसके अंदर जो rivet है, वो fix हो जाएएगी, और यह प्लेट है, यह भी join हो जाएगी, उसके बाद single riveted lap joint है, जो मैंने आभी आपको दिखाया, उसके बाद यह double riveted lap joint है, यहाँ पर क्या होता है, जो rivet है, वो double-double इसके उपर लगाई जाती है, जो कि इसकी जो strength है, वो increase हो जाएगी, यह जो plate है, अगर हमें कोई hard material पर यह इसको plate को लगाने है, तो हम double riveted lap joint है, वो लगा द होई है, उसके बाद देखिए, जो next वाली हमारे पास होती है, double riveted jig-zag lap joint, जो अभी previous देखी, वो भी double riveted थी, मगर वो क्या थी, वो chain type थी, और यह कौन सी है, यह हमारे पास jig-zag lap joint, jig-zag कैसे होता है, jig-zag ऐसे होता है, यह देखिए, जिग-zag होता है, तो यहाँ पर भी ऐसी है यह ऐसे, इधर, फिर यह दर, और यह दर, यह jig-zag, double riveted jig-zag, यह lap joint है, उसके बाद यह देखिए, difference आपको यहाँ पर clearly दिख रहा होगा दोनों के बीच में, कि jig-zag और जो हमारे पास दूसरी chain type है, इसके बीच में क्या यहाँ पर difference है, next देखते हम, यह देखिए, single riveted lap joint, double riveted lap joint, इसकी जो आपको diagram देखेगी, जो diagram है, वो आपको side में से, ऐसी इसको नजराएगी, उसके बाद है, जो third वाली हमारे पस double riveted lap joint है, ठीक है, यह jig-zag type है, जिग-zag type में इसकी जो shape है, वो देखिए, जो shape है, वो ज़्यादा आपको difference नहीं मिलेगा, सिर्फ थोड़ा सा आपको ऐसे लगए कि यह large है, दूसरा तोड़ा सा इससे छोटा है, और next वाला देखते हम, यह देखिए, इसकी original diagram, जब भी आप, अगर आप machine, इसका drawing बनाते है, तो आपको यह drawing है, वो आपने ऐसे इसकी बनानी है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यह joint से लगे हुए है यहाँ पे यह simple chain type है, और यहाँ पे यह jig-zag type है, अगर आप इसको note करना चाहे तो अपनी notebook में note कर सकते हैं, आप इसका screenshot भी ले सकते हैं, अब butt joint की बात करते हैं, butt joint में क्या होता है, देखिए, यहाँ पे यह butt joint है, butt joint में क्या होता है, कि दो plate होंगी आपके सामने, एक यह प्लेट होगी, और इसके उपर आपने जो जोइन करनी है, वो यह वाली plate है, इसको बोलते हैं, butt joint, ठीक है, इधर इधर यहाँ पे आपको rivet है, वो लगाने है, butt joint में देखिए, अगर आप लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, इन इस type of joint, the plate are brought to each other, दोनों plate को एक दूसरी य होगी, यह ठीक है, यहाँ पे यह पे यह plate है, और इसके उपर यह cover plate है, इसके उपर जो riveted है, वो आपने लगाने है, यह depend करते है कि number of cover plate वो कितनी लगेंगे, single भी हो सकती है, वो double step भी हो सकती है, दोनों की diagram देखेंगे हम, इसको थोड़ा कर देते हैं, side में, यह पर cover की हुई है, इसको हम cover plate बोलते हैं, और next देखते हैं, यह देखिए, बट जोइंट है यहाँ पे, और यह यहाँ पे बताया हुए आपको कि इसके अंदर यह कैसे लगेंगे, और next बाद देखिए, यह देखिए, यहाँ पे भी single riveted, single strap बट जोइंट है, single riveted है, यहाँ पे, यह single riveted है, और यह single, जो strap है, इसकी, वो single riveted, single strap बट जोइंट है, next में देखते है, double strap वाला कैसे होगा, यह देखिए, single riveted है, पर double strap है, एक नीचे इसके लगाई हुए, जो यह brown color के आपको दिख रही है, देखिए, यह brown color के आपको दिख रही है, और नीचे भी एक brown color इसके दोबर देखिए, और देखिए, double riveted है, यह देखिए, double div distant का है, double है, यह यहाँ पे double, double, double兩, कर दी, यहाँ पे दो, सारी एक, जो riveted है, वो double कर दी, और strap भी double है, एक नीचे है, दो riveted है, और दो, yहाँ पे हो है, तो यह थिय थिया हमारी आज की video, जिसमें हमने देख क्यों